सब्सक्राइब कीजिए 06 30 पॉइंट को और बैल आइकन को दबाई ये लेटेस्ट रिक्रूट्मेंट और एक्जाम अपडेट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हाई गईस वेलकम बैक तो मैं चैनल 06 30 पॉइंट और आज हम बात कर रहे हैं आररबी की फीस रिफंट के बारे में आपने आररबी का अगर आपने आररबी का अलप और टेक्निशिन का एक्जाम दिया था जो अपका फर्स सीबिट है अगर आपने वो अटेंप्ट किया था अकाउंट नमबर गलट डाल दिया था और अकाउंट नमबर की जिखाप उनोंने कस्टूमर आईडी डाल दी थी तो गाईस उसके लिए क्या करना होगा आपको जो एप का फोन नमबर रेजिस्टर्ड है उसी नमबर पर आररबी आपको 1712 2018 को डिरेक्टली एक मैसेज करेगा और उसके बाद आपको एक लिंक प्रोवाइड करा दे जाएगा जिसके थूरू आप 17 से लेके 25 तारिक तक आप क्या कर सकते हैं आप अपने डिटेल्स फिर से फिर कर सकते हैं अकाउंट डिटेल्स और उसी के साथ आररबी ने आपको बता दिया कि आपकी फाइनल करने का बट अगर आप इसमें भी कोई मिस्टेक करते हैं तो उन्होंने साफ क्लियर कर दिया है कि उसमें उनकी कोई गलती नहीं होगी आप इसके लिए खुद ही जिम्मेदार होंगे तो इसी वीडियो के नीचे मैं आपको लिंक प्रोवाइड करा दूँगा 17 तारिक को जब यह लिंक अवलेबल होगा आररबी की ओफिशल वेबसाइट पर ठीक है गाईज तो विद अपनी डिटेल्स फिर से सही सही फिल कर देगा IFSC code, bank account number और जो भी आपकी bank details है अगर आपकी गलती हुई है तो बट अगर आपके कोई गलती नहीं होती है अगर आपके पास SMS नहीं आया था तो इसका मतलब यह है कि आपकी जो details थी वो सही fulfill हो गई है आपकी payment आपके पास forward कर दी गई है और आप safety के लिए आप चाहे तो अपने account details भी check कर लीजेगा ताकि कि आपको पता चल जाए कि आपकी fees refund होग चुकी है ठीक है गाइस so with that said that's it for today thanks for watching अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो please वीडियो को like कीजेगा share कीजेगा comment कीजेगा और subscribe कर दीजेगा उसे के साथ साथ अगर आप किसी और exam के position कर रहे है तो आप मुझे वो नीचे comment मे attitude हो या फिर आपको कुछ भी हो GS हो या फिर आपको टेक्निकल सब्जेक्ट हो नों टेक्निकल सब्जेक्ट हो किसी भी exam से रहे हो SSC SSC CGL SSC JEE कुछ भी हो गाईस वो सभी आपको इस चैनल पर free of course provide करा देजाएगा with study material so thanks for watching please like and subscribe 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 करने के बाद बैल आइक ज़रू दबा द कर दो